प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ISRO के वैज्ञानिकों के साथ Meeting की। इसमें 21 अक्टूबर को भारत के पहले human space flight mission Gaganyaan के क्रू एस्केप सिस्टम की टेस्टिंग की तैयारियों का जायजा लिया। पीएमओ के मुताबिक भारत की पहली मानव अंतरिक्ष उड़ान 2025 में होने की संभावना है। Meeting में प्रधानमंत्री ने ISRO के वैज्ञानिकों से कहा कि हमें 2035 तक अपना Space Station बनाने और 2040 तक चंद्रमा पर मानव भेजने की योजना पर काम करना चाहिए। पीएम ने Venus Orbiter Mission और Mars Lander पर भी काम करने को कहा। ISRO Mission Gaganyaan के क्रू एस्केप सिस्टम की टेस्टिंग 21 अक्टूबर को सुबह 7 से 9 बजे के बीच करेगा। आसान भाषा में कहें तो Mission के दौरान रॉकेट में गड़बड़ी होने पर अंदर मौजूद एस्ट्रोनॉट को पृथ्वी पर सुरक्षित लाने वाले सिस्टम की टेस्टिंग होगी। गगनयान मिशन के test vehicle abort mission one को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया जाएगा। इस फ्लाइट में तीन हिस्से होंगे। अबॉर्ट मिशन के लिए बनाया single stage liquid rocket, crew module और crew escape system. Crew module के अंदर के वातावरण यानी अभी वैसा नहीं होगा जैसा मैंड मिशन में होगा। टेस्ट व्हीकल क्रू मॉड्यूल को ऊपर ले जाएगा, फिर अबॉर्ट जैसी सिचुएशन बनाई जाएगी। लगभग 17 किलोमीटर की ऊंचाई पर जब रॉकेट साउंड की स्पीड से 1.2 गुना होगा तो इससे क्रू मॉड्यूल और क्रू एस्केप सिस्टम अलग हो जाएगा। क्रू मॉड्यूल को यहाँ से लगभग 2 किलोमीटर दूर ले जाया जाएगा और श्रीहरिकोटा से 10 किलोमीटर दूर समुद्र में लैंड कराया जाएगा। इस मिशन में वैज्ञानिक यह टेस्ट करेंगे कि अबॉर्ट ट्रांजेक्टरी क्या ठीक तरह से काम कर रही है। असल मिशन के दौरान रॉकेट में खराबी आने पर एस्ट्रोनॉट कैसे सुरक्षित रूप में लैंड कर पाएंगे। कुल 4 टेस्ट फ्लाइट भेजी जानी है। टीवी डी वन के बाद डी टू, डी थ्री और डी फोर को भेजा जाएगा। अगले साल की शुरुआत में गगनयान मिशन का पहला अनमैन्ड मिशन यानी इसमें किसी भी मानव को Space में नहीं भेजा जाएगा। अनमैन्ड मिशन के सफल होने के बाद मैन्ड मिशन होगा जिसमें इंसान Space में जाएंगे। गगनयान मिशन के तहत ISRO ने अगले साल की शुरुआत में गगनयान मिशन का पहला अनमैन्ड मिशन प्लान किया है। अनमैन्ड मिशन के सफल होने के बाद मैन्ड मिशन होगा यानी जिसमें लोगों को भेजा जाएगा। इसमें Space में इंसान जाएंगे और ये बाद में लॉन्च किया जाएगा। इससे पहले ISRO ने गगनयान मिशन के लिए ड्रैग पैराशूट का सफल परीक्षण 8 से 10 अगस्त के बीच चंडीगढ़ में किया था। ये पैराशूट एस्ट्रोनॉट्स की सेफ लैंडिंग में मदद करेगा। यह क्रू मॉड्यूल की स्पीड को कम करेगा, साथ ही उसे स्थिर भी रखेगा। इसके लिए एस्ट्रोनॉट्स की लैंडिंग जैसी कंडीशंस टेस्टिंग के दौरान क्रिएट की गई थीं। गगनयान में 3 दिनों के मिशन के लिए 3 सदस्यों के दल को 400 किलोमीटर ऊपर पृथ्वी की कक्षा में भेजा जाएगा। इसके बाद क्रू मॉड्यूल को सुरक्षित रूप से समुद्र में लैंड कराया जाएगा। अगर भारत अपने मिशन में कामयाब रहा तो वो ऐसा करने वाला चौथा देश बन जाएगा। इससे पहले अमेरिका, चीन और रूस ऐसा कर चुके हैं। बता दें 12 अप्रैल 1961।
को सोवियत रूस के यूरी गागरिन 108 मिनट तक Space में रहे। 5 मई 1961 को अमेरिका के एलन शेफर्ड 15 मिनट Space में रहे। 15 अक्टूबर 2003 को चीन के यांग लिवेड 21 घंटे तक Space में रहे। दरअसल PM Modi ने साल 2018 में स्वतंत्रता दिवस भाषण में गगनयान मिशन की घोषणा की थी। 2022 तक इस मिशन को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था। हालाँकि कोविड महामारी के कारण इसमें देरी हुई। अब 2024 के अंत या 2025 की शुरुआत तक इसके पूरा होने की संभावना है। ISRO इस मिशन के लिए चार एस्ट्रोनॉट्स को ट्रेनिंग दे रहा है। बेंगलुरु में स्थापित एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग फैसिलिटी में classroom training, physical fitness training, simulator training और फ्लाइट सूट ट्रेनिंग दी जा रही है। ISRO भविष्य के मानव मिशनों के लिए टीम का विस्तार करने की योजना भी बना रहा है। गगनयान मिशन के लिए करीब नब्बे दशमलव दो तीन अरब रुपए का बजट आवंटित किया गया है।